सिंहासन बत्तीसी की तेरहवीं कहानी कीर्तिमती पुतली की कथा। बारहवीं पुतली की कहानी को सुनकर जैसे ही राजा भोज महाराज विक्रमादित्य के सिंहासन की ओर बढ़े तभी वहां पर तेरहवीं पुतली आ गई। तेरहवीं पुतली का नाम कीर्तिमती था। उसने राजा भोज को ये पूछते हुए रोक लिया कि क्या राजा विक्रमादित्य में मौजूद सभी खूबियां आपके अंदर है। राजा भोज ने हाथ जोड़ते हुए निवेदन किया कि हे देवी, क्या आप उस खूबी के बारे में मुझे बता सकती हैं? तब कीर्तिमती ने महाराज विक्रमादित्य की कहानी कहना शुरू की। बहुत समय पहले की बात है, राजा विक्रमादित्य ने बड़े बड़े विद्वानों को अपने दरबार में मंत्रणा के लिए बुलाया और निमंत्रण के तौर पर उन्हें खूब सारा धन दान में दिया। जब राजा विक्रमादित्य का दरबार लगा था तो सभी विद्वान एक स्वर में बोलने लगे कि इस धरती पर महाराज विक्रमादित्य सबसे बड़े दानी है। वहीं महाराज ने एक ब्राह्मण को देखा जो शांत बैठा था। महाराज ने जब ब्राह्मण से उसके शांत होने का कारण पूछा तो ब्राह्मण ने कहा कि यदि राजा उसे अभय दान दे तो वह कुछ बोलने की हिम्मत करेगा। तब राजा ने उसे वचन दिया। इसके बाद ब्राह्मण ने कहा कि महाराज बेशक आप बहुत बड़े दानी हैं, लेकिन सबसे बड़े दानी नहीं हैं। ब्राह्मण के वचनों को सुनकर सभी दरबारी ब्राह्मण की ओर देखने लगे और महाराज ने ब्राह्मण की निडरता की तारीफ की। इसके बाद विक्रमादित्य ने पूछा कि तो फिर इस धरती पर सबसे बड़ा दानी कौन है? तब ब्राह्मण ने कहा कि समुद्र की दूसरी ओर बहुत संपन्न राज्य है, जिसके राजा कीर्तिध्वज सबसे बड़े दानी हैं। वे रायजाना जब तक एक लाख स्वर्ण मुद्राएं दान नहीं करते तब तक वह कुछ भी ग्रहण नहीं करते हैं। मैंने भी कुछ दिन तक उनके दरबार में जाकर दान ग्रहण किया था। महाराज विक्रमादित्य ने ब्राह्मण की यह बात सुनकर उन्हें बहुत सारा धन देकर विदा किया और स्वयं बेताल की मदद से समुद्र के पार राजा कीर्तिध्वज के राज्य पहुंच गए। वे सीधा कीर्तिध्वज के दरबार में पहुंचे और उनसे अपने लिए एक नौकरी की मांग की। कीर्तिध्वज ने महाराज से उनका परिचय पूछा तो विक्रमादित्य ने कहा कि वे एक साधारण नागरिक हैं और नौकरी की तलाश कर रहे हैं। तब कीर्तिध्वज ने उनसे पूछा कि आप क्या काम कर सकते हैं? तब राजा विक्रमादित्य ने कहा कि जो काम कोई नहीं कर सकता वह मैं कर सकता हूँ। राजा कीर्तिध्वज ने महाराज की यह बात सुनकर उन्हें अंगरक्षक के रूप में नियुक्त कर दिया। महाराज ने देखा कि राजा कीर्तिध्वज सच में रोजाना एक लाख स्वर्ण मुद्राएं दान करता है, लेकिन इतनी स्वर्ण मुद्राएं राजा कीर्तिध्वज कहाँ से लाता है, ये जानने की विक्रमादित्य के मन में लालसा हुई। महाराज विक्रमादित्य ने देखा था कि राजा कीर्तिध्वज रोज शाम को कहीं जाता है और लौटते समय एक थैली में स्वर्ण मुद्राएं लेकर आता है।
आखिर कीर्तिध्वज स्वर्ण मुद्राओं से भरी थैली कहाँ से लाता है, ये जानने के लिए एक दिन विक्रमादित्य कीर्तिध्वज का पीछा करते हैं। विक्रमादित्य ने देखा कि कीर्तिध्वज एक मंदिर में जाता है और नहा धोकर वहां पर मौजूद देवी की मूर्ति के सामने बड़े कड़ाहे में तेल डालकर उसमें कूद जाता है। महाराज ये देखकर चौंक जाते हैं। विक्रमादित्य आगे बढ़ने वाले होते ही हैं, लेकिन ये देखकर रुक जाते हैं कि वहां पर दो जोगनियां आती हैं और कीर्तिध्वज के शरीर को नोच नोच कर खा जाती हैं। जब जोगनियां चली जाती हैं तो देवी प्रकट होती है और अमृत की बूंद से कीर्तिध्वज को जीवित कर देती हैं। कीर्तिध्वज के जीवित होने के बाद देवी कीर्तिध्वज को एक लाख स्वर्ण मुद्राएं देती हैं। उसके बाद राजा कीर्तिध्वज उन मुद्राएं को पाकर खुश होता है और वहां से चला जाता है। राजा कीर्तिध्वज के जाने के बाद महाराज विक्रमादित्य ने भी स्नान करके वही प्रक्रिया दोहराई जो राजा कीर्तिध्वज ने की थी। इसके बाद देवी ने प्रकट होकर महाराज विक्रमादित्य को भी जीवित कर दिया और उन्हें स्वर्ण मुद्राएं देनी चाहिए, लेकिन विक्रमादित्य ने ये कहकर मना कर दिया कि देवी की कृपा ही उनके लिए सब कुछ है। इस प्रकार से विक्रमादित्य ने सात बार इस क्रिया को लगातार दोहराया और सातवीं बार देवी ने उनसे बहुत प्रसन्न होकर उन्हें वरदान मांगने के लिए कहा। तब महाराज ने देवी से उस थैली को मांग लिया जिसमें से वह एक लाख स्वर्ण मुद्राएं निकालकर कीर्तिध्वज को देती थीं। देवी वह थैली महाराज विक्रमादित्य को दे देती है। इसके बाद पूरा मंदिर वहां से गायब हो जाता है। दूसरे दिन जब राजा कीर्तिध्वज वहां जाता है तो उसे वहां सिर्फ मैदान ही दिखाई देता है। मंदिर न मिलने पर कीर्तिध्वज दुखी हो जाता है। वह सोचता है कि उसकी रोजाना एक लाख स्वर्ण मुद्राएं देने का नियम अब टूट जाएगा। इस विचार के साथ वह अपने महल वापस आ जाता है और उदास होकर बैठ जाता है। तभी विक्रमादित्य वहां पहुंच जाते हैं और कीर्तिध्वज से उनकी उदासी का कारण पूछते हैं। तब राजा कीर्तिध्वज उन्हें सारी बात बताते हैं। राजा कीर्तिध्वज की बात सुनकर महाराज विक्रमादित्य उनके हाथों में वह जादुई थैली रख देते हैं जो उन्होंने देवी से हासिल की थी। थैली को पाकर राजा कीर्तिध्वज को अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हुआ और उन्होंने विक्रमादित्य से उनकी सच्चाई जाननी चाहिए और पूछा कि आखिर देवी की यह थैली उन्हें कैसे मिली। तब महाराज विक्रमादित्य ने राजा कीर्तिध्वज को सारी बात बताई। राजा कीर्तिध्वज को जब विक्रमादित्य की असलियत पता चली तो उन्होंने विक्रमादित्य को गले से लगा लिया और कहा कि आप ही इस धरा पर सबसे बड़े दानी हैं। राजा कीर्तिध्वज से विदा लेकर महाराज विक्रमादित्य अपने राज्य वापस आ गए। तेरहवीं पुतली से महाराज विक्रमादित्य के दान की बात सुनकर राजा भोज गदगद हो गए और इस कहानी को सुनाकर कीर्तिमती भी पहले वाली पुतलियों की तरह उड़ गई।
कहानी से सीख। बच्चों, इस कहानी से यही सीख मिलती है कि आप जितनी संयम और दयावान होंगे, आप विश्व में उतने ही ज़्यादा प्रसिद्ध होंगे। दोस्तों, आप मुझे कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताओ और ऐसी खाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।